Hello everyone, so guys, Airport Authority of India air traffic controller ATC की बहुत ही प्यारी वैकेंसीज आपके सामने आई हुई है। और जैसा कि हमने पहले भी बोला था कि इस बार बहुत ज्यादा वैकेंसीज आने वाली हैं और जल्दी आपको देखने को मिलेंगी। और फाइनली आज हमारा नोटिफिकेशन आ गया है। आज डेट है हमारी चौदह अक्टूबर, जिस पर जिस दिन मैं ये वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं आप लोग देखेंगे। तो पहले समझ लेते हैं यार मैथमेटिक्स के अंदर कैसा ट्रेंड रहा है। तो यार मैं बात करता हूं साल 2015 की, जब पहली बार एटीसी का रिक्रूटमेंट सबको बहुत अच्छी तरीके से देखने को मिला। फिर 2016 में रिक्रूटमेंट देखने को मिला, फिर सो ऑन करते करते रिक्रूटमेंट हमको अभी भी देखने को मिला। और पिछले दो साल में मैं देखूं तो दो दो बार एक साल में रिक्रूटमेंट हो रहा है। और रिसेंटली जो इसके पहले रिक्रूटमेंट हुआ था गाइस, वो हुआ था नवंबर में, ठीक है। चलिए तो जरा मैं मैथमेटिक्स के बारे में आपको बताता हूं, जहां पर थर्टी मार्क्स का मैथमेटिक्स आप लोगों का रहता है, हमेशा से रहा है थर्टी क्वेश्चन मैथमेटिक्स के। तो मैथमेटिक्स में पूछता क्या है, राइट। चलिए सबसे पहले हम चलते हैं, दो हज़ार तेईस पे नहीं चलूंगा मैं, सबसे पहले चलूंगा दो हज़ार अठारह पे। आप देखोगे जरा relation and function set theory से दो हज़ार अठारह की दोनों शिफ्ट में दो दो क्वेश्चन पूछे गए। प्रिंसिपल मैथमेटिकल इंडक्शन से एक भी क्वेश्चन पहले देखने को नहीं मिला। कॉम्प्लेक्स नंबर से दो हज़ार अठारह में तीन और छह क्वेश्चन देखने को मिले। क्वाड्रेटिक इक्वेशन से कुछ देखने को नहीं मिला। लीनियर इक्वेशन से कुछ देखने को नहीं मिला। सीक्वेंस एंड सीरीज से दो दो क्वेश्चन देखने को मिले। और पीएनसी यानी कि परमुटेशन कॉम्बिनेशन से दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन देखने को मिले। नेक्स्ट आपको टॉपिक दिखाता हूं गाइस मैथमेटिक्स के बाइनोमियल थ्योरम के, जहां पर आपको कभी कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिला। मैट्राइसेस से पहले भी देखने को मिले। डिटर्मिनेंट से मान लेता हूं तो गाइस पहले तीन क्वेश्चन देखने को मिले। वेक्टर एल्जेब्रा से दो हज़ार अठारह में कभी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला, लेकिन अगर मैं बात करूं इक्कीस और बाईस और तेईस के पेपर में हमको ये देखने को मिला। देन लाइंस की मैं बात करता हूं तो लाइंस में हमको दो हज़ार इक्कीस में एक क्वेश्चन देखने को मिला था। ट्रायंगल से हमको क्वेश्चन देखने को मिला था। अब मैं आपको इसके बाद का बताता हूं और टॉपिक्स कौन से हैं। और टॉपिक से गाइस हमारे थ्री डी ज्योमेट्री, जो कि आज की डेट में airport authority of India ATC का सबसे फेवरेट टॉपिक है, क्या रीजन है वो भी बताता हूं। देन आता है लिमिट कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, जहां से अभी क्वेश्चन थे पहले नहीं थे। डिफरेंशियल कैलकुलस, इंटीग्रल कैलकुलस दो हज़ार अठारह में ये बहुत फेमस टॉपिक हुआ करता था। स्टैटिस्टिक्स भी आप देखोगे पांच तीन छह पांच ऐसे क्वेश्चन देखने को मिले थे। प्रोबेबिलिटी अभी भी है, पहले भी था, और न्यूमेरिकल मेथड पहले हुआ करता था। अब मैं आपको बताता हूं इसका पूरा सच क्या है और इस पूरी मैथमेटिक्स का सच क्या है। एक्चुअल में गाइस एटीसी का जो पहले सिलेबस था, कब की, साल दो हज़ार अठारह की बात कर लेता हूं और साल दो हज़ार इक्कीस की बात कर लेता हूं। तो साल दो हज़ार अठारह और दो हज़ार इक्कीस के अंदर बेटा जो एटीसी का हमारा सिलेबस हुआ करता था, जरा मैं आपको शो करता हूं, चलिए, है ना। तो दो हज़ार अठारह और दो हज़ार इक्कीस में जब एटीसी का सिलेबस शो किया करता था तो वहां पर वो लोग बोलते थे हमें मैथमेटिक्स चाहिए, बट कभी ये नहीं बोलते थे कि हमें मैथमेटिक्स टेंथ क्लास का चाहिए कि इलेवेंथ क्लास का चाहिए कि ट्वेल्थ क्लास का चाहिए। पहली बार एटीसी ने साल दो हज़ार बाईस के अंदर हमको ये बताया, क्लियर, साल दो हज़ार बाईस में हमको पहली बार ये बताया कि भैया हम पर्टिकुलरली मैथमेटिक्स जो पूछेंगे, राइट, या मैं जो फिजिक्स पूछूंगा वो पूरा का पूरा टेन प्लस टू लेवल का पूछेंगे। अब टेन प्लस टू मतलब क्या? क्या मतलब? तब हमने पहली बार यह ऑब्जर्व किया था साल 2022 के अंदर कि एटीसी ने टेन प्लस टू का मतलब क्या माना था, ट्वेल्थ क्लास। और आप देखोगे साल 2022 के अंदर तो सारे टॉपिक्स ट्वेल्थ क्लास के ही हैं। आप देखोगे तो आपको खुद दिख जाएगा। आप देखोगे डिफरेंशियल कैलकुलस, इंटीग्रल कैलकुलस आपको देखने को मिलेगा, थ्री डी ज्योमेट्री आपको साल 2022-23 में देखने को मिल रही है। देन मैं अगर थोड़ा बैक बैकहैंड पे चलता हूं तो आप देखोगे डिटर्मिनेंट, वेक्टर एल्जेब्रा, ये सब आपको साल 2023-2022 में देखने को मिलेगा, राइट। देन अगर मैं बात करता हूं यहां पर आप तो देखो यार पैराबोला, एलिप्स और हाइपरबोला ये आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ते हो, जो कि आपको 2023 और 2022 में देखने को नहीं मिला, बट पहले मिला करता था। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूं तो रिलेशन फंक्शन सेट थ्योरी आपको अभी देखने को मिलता है। देन ये वाले जो टॉपिक्स हैं जिनको आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हो, linear equation, sequence and series और कॉम्प्लेक्स नंबर पीएनसी, ये सब बेटा आपका इलेवेंथ का टॉपिक है और ये साल 2023 और 2022 में नहीं आया था। तो बेटा पहले 18 और 19, 18 और 19 का जो एग्जाम था एटीसी का, वहां पर एटीसी के सिलेबस में मेंशन नहीं था कि कौन सी क्लास का पूछेगा, बस मैथमेटिक्स लिखा हुआ था और इसी वजह से उन्होंने इलेवेंथ क्लास का मैथमेटिक्स भी पूछा और ट्वेल्थ का भी पूछा और मेजोरिटी टॉपिक्स उनके इलेवेंथ क्लास के हुआ करते थे। लेकिन साल 2022 और 23 के अंदर यानी कि 2022 और 2023 के एनालिसिस में उन्होंने साफ साफ बता दिया कि हम टेन प्लस टू पूछेंगे। और रिसेंट अभी जो एग्जाम हुआ था 2023 का, वहां भी आप देखोगे पूरे के पूरे 30 क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ आपको क्लास ट्वेल्थ के देखने को मिले हैं, वो भी सिलेक्टेड टॉपिक से। कौन से सिलेक्टेड टॉपिक्स हैं इनके तो बता देता हूं भाई। अगर आप एटीसी का मैथमेटिक्स पढ़ने जा रहे हैं तो relation function and set theory आपको आना चाहिए। दूसरा टॉपिक आपको जो आना चाहिए वो है आपका मैट्राइसेस, डिटर्मिनेंट, वेक्टर एल्जेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री। यहां पे भी भर भर के क्वेश्चन आए थे। ट्रायंगल से हमेशा क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है, अभी भी आता है। देन मैं बात करता हूं थ्री डी ज्योमेट्री, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस बार भी तीन तीन चार चार क्वेश्चन पूछे थे, पिछली बार भी तीन तीन चार चार क्वेश्चन पूछे थे। लिमिट, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी और डिफरेंशियल और इंटीग्रल कैलकुलस ये आपको आता रहना चाहिए। बस इसके अलावा और कुछ नहीं आपको, बाकी कुछ ना आए चलेगा। मैथमेटिक्स में इतने टॉपिक्स आपके स्ट्रॉन्ग है, आप आराम से 25 प्लस क्वेश्चन सही करके आ जाओगे मैथमेटिक्स के अंदर, जो कि अपने आप में सफिशिएंट माने जाते हैं। क्लियर? इसके अलावा गाइस बात करूंगा तो जैसा कि मैं शुरुआत से बोलता आ रहा था कि एटीसी के लिए आप लोगों के लिए one of the finest content पहले भी दिया हुआ है। अतुल सर आपको मैथमेटिक्स पढ़ाने वाले हैं वापस से, जिन्होंने आपको हमेशा से पढ़ाया हुआ है पिछले चार पांच बार के एटीसी से। इतने सारे बच्चे ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं और इस बार फिर वापस से पूरी टीम आपके लिए लग जाएगी और एक अलग लेवल पे मचाने वाली है। मैं आऊंगा आपके लिए फिजिक्स के लिए और एक अलग लेवल पे आग लगाऊंगा, चाहे वो लाइव बैच हो, चाहे वो रिकॉर्डेड बैच हो, चाहे वो टेस्ट सीरीज हो। और आप देखोगे एक दिसंबर से लेकर अभी तक जितने भी बच्चे हैं, आप देखेंगे यहां पर मैं आपके सामने गूगल पे बस सर्च करता हूं, आप लोग भी सर्च करिएगा AAI ATC test book, ठीक है। चाहे आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, आप मेरी क्लास देखना चाहते हैं या आप अतुल सर की क्लास देखना चाहते हैं, तो सारी क्लासेस भी प्रॉपर तरीके से देख लीजिए आप। तो आप देखोगे guys AAI ATC test book जब हम सर्च करते हैं और आप एक्सप्लोर Supercoaching करोगे तो यहां पर आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि बहुत ही प्यारा बैच हम लोगों ने आपके लिए ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है AAI ATC physics का। और आप देखोगे बैच हमेशा हम टेन प्लस टू लेवल का ही करते हैं, चाहे वो फिजिक्स का बैच हो चाहे वो आपका बैच हो मैथमेटिक्स का। नॉन टेक आपका पूरा इसी के अंदर इंक्लूडेड रहता है। देन अगर मैं बात करता हूं तो बैच आपका लाइव भी रहेगा और रिकॉर्डेड भी रहेगा। पुराना बैच भी इसमें इंक्लूडेड करके देंगे आपको। मेरी पर्सनल मेंटरशिप के साथ फोटोनिक्स निम्बस लर्निंग के इंस्टीट्यूट के बैच कंटेंट टीचर भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे मिल जाते हैं। एक दिसंबर से लेके अभी तक सत्तर हजार बच्चों ने एटीसी की तैयारी अपनी सब्सक्रिप्शन से करी है, ये आप यहाँ पे फिगर देख सकते हो। और मैं बात करूं तो यहाँ पे मॉक टेस्ट सीरीज भी आपकी साथ में ही मिलती है, जिसमें टोटल दो सौ इक्कीस टेस्ट है। वेल डिफाइंड टेस्ट सीरीज आपको मिलती है। एवरी बच्चे ने लास्ट टाइम भी दी थी, उनको पता है कि किस लेवल पे उन्होंने बढ़िया तरीके से तैयारी करी थी और किस लेवल पे कंटेंट उनको देखने को एज इट इज मिला था, राइट। तो this is basically a test series, ठीक है। और ये पूरा का पूरा मैथमेटिक्स का है, आप नॉर्मली गूगल पे सर्च कर सकते हो। यूट्यूब पे आप जाना चाहते हो तो यूट्यूब पर आप मेरी कोई भी क्लास देख सकते हो। लास्ट टाइम भी मैंने क्लास ली थी, उसके पहले भी क्लासेस ली थी फिजिक्स की, अतुल सर की आप मैथमेटिक्स की क्लास देख सकते हो। AAI junior executive common cadre की भी हम अभी रिसेंटली एग्जाम के एनालिसिस कर रहे थे, तो वो भी एग्जाम अभी खत्म हुआ है। बस आप बढ़िया तरीके से तैयारी करना चालू कर दो यार, और आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। मैं आपके लिए अवेलेबल हूं, पूरी टीम अवेलेबल है और एकदम प्रिसाइज मैनर में ही आपके साथ तैयारी करवाने वाले हैं और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। So thank you very much, bye bye, take care and love you everybody guys.